अरे शो में आपका स्वागत है। नवीनतम विकास में राष्ट्रपति जो बिडेन ने नागरिकों की सुरक्षा के लिए विश्वसनीय योजना के बिना घनी आबादी वाले गाजा सीमावर्ती शहर राफा में सैन्य अभियान चलाने के खिलाफ इजरायल को चेतावनी दी है। व्हाइट हाउस की रिपोर्ट के अनुसार रविवार को प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के साथ फोन पर बातचीत के दौरान ये चेतावनी संदेश दिया गया। ये चिंता खुफिया रिपोर्टों से उत्पन्न हुई है जो दर्शाती है कि मिस्र ने धमकी दी है कि अगर इजरायली सैनिकों को राफा में भेजा गया तो वह इजरायल के साथ अपनी शांति संधि को निलंबित कर देगा। यह आशंका इस आशंका पर आधारित है कि बढ़ती लड़ाई के परिणामस्वरूप घिरे क्षेत्र का मुख्य सहायता आपूर्ति मार्ग राफा बंद हो सकता है। मिस्र के अधिकारियों और एक पश्चिमी राजनयिक ने इस खतरे की पुष्टि की, जिससे स्थिति और भी गंभीर हो गई। राष्ट्रपति बिडेन ने इसराइल को संयम बरतने और नागरिकों की सुरक्षा को प्राथमिकता देने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने प्रधानमंत्री नेतन्याहू से राजनयिक रास्ते तलाशने और चल रहे संघर्ष का शांतिपूर्ण समाधान खोजने का आग्रह किया। बातचीत में क्षेत्र में स्थिरता को बढ़ावा देने और न्यायसंगत और स्थायी समाधान को बढ़ावा देने के लिए बिडेन प्रशासन की प्रतिबद्धता पर प्रकाश डाला गया। इस उभरती स्थिति पर आगे के अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहें। अधिक विवरण सामने आने पर हम आपको सूचित करते रहेंगे।